यू वन्पलस नोड सीफौर इस बार वनपलस का हीएईईद दौन चोनि European कोक है जड़ चुका आपको मिल जाता है डिशाइन की बात करें डिशाइन पूरी अपडेट मिल जाता है प्रीमियम डिशाइन के साथ यह फोन मिल जाता है value for money ये phone हम बोल सकते हैं 25,000 रुपे में आपको बहुती best features के साथ ये phone मिल जाता है look आप देख रहे हो बहुती light weight और ये unique design के साथ आपको मिल जाता है marvel finishing के साथ ये phone मिल जाता है तो बात करते हैं हम display की display इसके अंदर इस बार बहुती तगड़ी होने वाली 6.70 इंच का amoled full hd plus display होने वाला है जो कि आपको मिलता है 120 hertz के साथ in display fingerprint के साथ और hdr10 plus supported इस phone में मिल जाता है refresh rate 120 hertz आपको मिलता है इस phone के अंदर आपको display जो है वो आपको 1100 nits का brightness मिल जाता है screen to body ratio वो 93.40% आपको मिलता है जो कि आपको bezel बहुती कम मिलती है जिससे आपको view अच्छा मिलता है in display fingerprint इसमें मिल जाता है 120 hertz का smooth display इस phone के अंदर मिल जाता है hdr10 plus का support मिलता है जिससे कि आप high content इसमें प्ले कर सकते हो amazon, prime, netflix, सारे आप OTT सो high quality में इस phone के अंदर देख सकते हो आराम से 5G का supported dual sim 5G इस phone के अंदर आपको मिल जाता है और ये phone आपको 1100 nits के साथ मिलता है जो कि आपको sunlight में देखने में कोई तकलिफ होने वाली नहीं है pick brightness अच्छी है और brightness भी main part इसका जो है वो है camera sensor सबका एक सवाल रहता है कि camera sensor कैसा है camera quality कैसी है इस phone की तो दोस्तो इस बार पूरा one plus ने node series के अंदर पूरा update दिया है आपको sony camera sensor इसके अंदर मिल जाता है 50 megapixel sony LYT600 का latest प्रस जो sony sensor है वो आपको मिल जाता है 8 megapixel ultra wide sony IMX 355 का ultra wide angle वाला जो camera है वो भी आपको sony का ही मिलता है इस phone के अंदर तो camera quality इस बार वाकई में तगड़ी होने वाली इस phone की जो की बहुत जोड़दार है इस phone से हमने एक photo click की थी वो वाकई में जोड़दार निकल के आई क्यूंकि इसका जो camera है ना sony sensor वाकई में तगड़दा है बहुत जोड़दार है photography में ये phone जिस segment में आपको मिलता है 25,000 रुपे में तो photography में नंबर वन हो सकता है हाला कि इसकी comparison में और भी phone आते लेकिन ये जो oneplus brand का जो phone है वो बहुत ही जोड़दार है node C4 जो की इस price range में आपको value for money ये phone मिलता है camera में बहुत सारे features आपको अलग-अलग मिल जाते है camera की अगर detail में हम बात करे तो 50 megapixel का Sony LYT600 का आपको नया sensor जो है Sony का वो मिल जाता है latest 50 megapixel का man camera sensor मिल जाता है lens की quality की बात करे तो आपको 5P lenses के अंदर मिल जाता है autofocus मिल जाता है इस phone के अंदर lens जो aperture value आपको है f1.8 मिल जाती जिसके करण आपको low light photo अच्छी आती है EIS support मिल जाता है OIS support मिल जाता है secondary जो sensor है वो आपको मिल जाता है IMX 3.5 का मिल जाता है 8 megapixel का ultra wide angle जो कि आपको 112 डिगदी तक आपको angle cover करता है dual rear LED flash जो ring देख रहे हो उसके अंदर आपको dual flash light मिल जाती है 20x digital zoom आपको photo के अंदर मिलता है 10x digital zoom आपको video के अंदर इस phone के अंदर मिल जाता है तो वाके में ये phone धगड़ा है प्रोसेटर अच्छा है बेटरी बेकप बहुत ही जोड़दार है इस phone का और camera quality बहुत ही अच्छी है और बात करेंगे तो display इसकी बहुत ही सांदर है camera के अंदर आपको protet mode मिल जाता है night mode मिल जाता है slow motion मिल जाता है सारी चीज़े आपको मिल जाती है android 14 का latest update इस phone के अंदर मिल जाता है तो आगे हम बात करेंगे इसका processor के साथ है और यह phone आपको कौन से variant के साथ मिल जाते है तो इसमें operating system के बात करेंगे तो oxygen इसका खुद का operating system में वो आपको 14 मिल जाता है android 14 भी मिल जाता है साथ में दोनो latest update मिल जाता है processor की बात करेंगे snapdragon 7 Gen 3 mobile platform पे बना हुआ यह phone snapdragon का आपको processor मिल जाता है और CPU की बात करेंगे तो इसमें gaming जो processor है वो Adreno 720 का आपको latest मिल जाता है 8GB LPDDR4X की RAM मिल जाती है virtual RAM expense आप कर सकते हो support है 3 expense option के साथ आप 4GB, 6GB, 8GB 4GB, 6GB, 8GB तक आप बढ़ा सकते हो 128GB storage है 256GB storage 2 variant इसमें available मिल जाते है microSD card आपको 1TB तक इसमें supported मिलेगा जो कि आपको dual SIM प्लस memory card आप नहीं लगा सकते हो hybrid आपको slot मिल जाता है 5.5,000 image का आपको इसमें battery मिल जाता है 100W का super work charging जो कि आपको battery health engine के साथ मिल जाता है 15 minute अगर आप charge करते हो तो आपको 50% चार्ज करने को लिए मिल जाता है audio jack की बात करेंगे तो उपर की साइड़े आपको noise consolation support मिल जाता है dual mic system इसके अदर मिल जाता है and dual stereo speaker इसके अदर मिल जाता है high-res sound इसके अदर मिल जाता है high-res wireless भी आपको मिल जाता है तो ये दोनों supported इसके मिल जाता है झाल झाल